हेलो फ्रेंड्स, मैं भुवन सिंह राज, सहायक प्राध्यापक प्राणीशास्त्र, शासकीय पतालेश्वर महाविद्यालय मस्तूरी, बिलासपुर। आज हम BSc final year subject zoology paper second unit first के चैप्टर सेकेंड में Mendel's law of inheritance के बारे में अध्ययन करेंगे। Mendel's law of inheritance को ही हम Mendel's Law के नाम से जानते हैं। सर ग्रेगर जॉन मेंडल, इन्होंने अपना प्रयोग जो है मटर के पौधों पर किया और लगभग 28 से उनतीस हज़ार से भी अधिक मटर के पौधे पर उन्होंने अपना वंशानुगति का अध्ययन किया और वंशानुगति के अध्ययन करने के पश्चात उन्होंने लॉ ऑफ इनहेरिटेंस का नियम प्रतिपादित किया, जिसे हम इन रूपों में जानते हैं। पहला जो नियम था वह है लॉ ऑफ डोमिनेंस, दूसरा जो नियम है वह लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, तीसरा जो है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। इन्हीं तीनों नियमों को हम Mendel's Law के नाम से जानते हैं। जेनेटिक्स में मेंडल्स के इसी कंट्रीब्यूशन के कारण उन्हें हम फादर ऑफ जेनेटिक्स के नाम से भी जानते हैं। मेंडल के सक्सेस के कुछ प्रमुख कारण थे, जैसे लार्ज सैंपल साइज। मटर के पौधे पे जो उन्होंने लक्षण लिया वह हम आसानी से उन फिनोटिपिकली करेक्टर को आसानी से नग्न आँखों से देख सकते थे, जैसे मटर की फली का आकार, पौधे का आकार और उनके पुष्पों का रंग, जो कि आसानी से विजिबल था। इन सभी करेक्टर को लेकर के उन्होंने अपना प्रयोग किया। दूसरा है डाटा एनालिसिस। इतनी अधिक संख्या पे उन्होंने मटर के पौधे के में वंशानुगति का अध्ययन किया और प्रत्येक पौधों का पृथक डाटा रखना और उसका संधारण करना और प्रत्येक का एनालिसिस करना, यह उनके लिए तभी संभव हो पाया क्योंकि वह एक बायोलॉजिस्ट न होकर एक बहुत अच्छे मैथमेटिशियन थे, जिसकी वजह से यह डाटा का बहुत अच्छे ढंग से एनालिसिस वह कर पाए। तीसरा है नो यूज़ ऑफ लिंकेज। मटर के पौधों पर लिंक जीन का न पाया जाना भी मेंडल की सक्सेस का प्रमुख कारण था। चौथा, one character in one time. Mendel's ने अपने प्रयोग में एक समय में केवल एक लक्षण पर ही उन्होंने ध्यान केंद्रित किया, जो उनके सफलता का प्रमुख आधार रहा है। पांचवा, सिलेक्शन ऑफ कंट्रास्टिंग करेक्टर। मटर के पौधे पे जो लक्षण पाए जा रहे थे वो विपर्यासी लक्षणों का मिलना और उनका चयन करना भी उनकी सफलता का प्रमुख कारण रहा है। मटर के पौधे का चयन करना भी कुछ विशेष कारणों से उन्होंने किया, जैसे शॉर्ट लाइफ साइकिल। मटर के पौधे का बहुत छोटा जीवन चक्र होना भी यह तीन से चार सप्ताह के मध्य इनका लाइफ साइकिल जो है पूर्ण हो जाता है और कम समय में इनका जीवन चक्र पूरा हो जाने की वजह से एक कम समय में एक से अधिक पीढ़ी का अध्ययन आसानी से कर पाए। दूसरा है सेल्फ एंड क्रॉस फर्टिलाइजेशन। मटर के पौधे पे आसानी से स्वपरागण कराया जा सकता था। साथ ही साथ वो मनोवांछित करेक्टर को लेकर के उनके मध्य आपस में क्रॉस फर्टिलाइजेशन भी करा लेते थे, जिससे उनका जो प्रयोग है सफल रहा। तीसरा सबसे महत्वपूर्ण कारण था जो मटर के पौधे का चयन करने का था, वह कंट्रास्टिंग करेक्टर, जो विपर्यासी लक्षण उसमें पाए जाते थे। मटर के पौधे में सात प्रकार के विपर्यासी लक्षणों का मेंडल ने चयन किया, जो इस प्रकार हैं। मटर के पौधे में जो पुष्प में जो लक्षण पाए जा रहे थे, उसमें उसमें पुष्प का जो स्थिति था, जो पोजीशन थी, वह जो एक्सियल था वह डोमिनेंट था, जबकि जो टर्मिनल है वह रिसेसिव थे। फ्लावर में पाए जाने वाले कलर, वायलेट कलर है वह डोमिनेंट था और वाइट जो है रिसेसिव थे। इसी प्रकार सीड का जो आकार है, जो राउंड है वह डोमिनेंट था, जबकि रिंकल है वो रिसेसिव थे। सीड का जो कॉटिलेडन है, जो बीज पत्र है, येलो रंग थे वो डोमिनेंट थे, जबकि ग्रीन जो है वह रिसेसिव था। प्लांट की जो हाइट है, जो टॉल प्लांट थे वो डोमिनेंट थे और जो ड्वार्फ प्लांट थे वो रिसेसिव थे। उसी प्रकार फली का पॉट का जो आकार है, जो फुल थे वह डोमिनेंट थे और जो कंस्ट्रिक्टेड थे, सिकुड़े हुए थे, वह रिसेसिव थे। इसी प्रकार फली का रंग, जो येलो रंग था वह प्रभावी था और ग्रीन जो है अप्रभावी था। यही सात करेक्टर को लेकर के मेंडल ने इन तीनों नियमों का प्रतिपादन किया और उन्हें काफ़ी सफलताएँ भी मिली। मेंडल्स लॉ ऑफ इनहेरिटेंस में सबसे जो पहला लॉ है वह law of dominance. Mendel's law पे जो एफ वन जनरेशन में जो हाइब्रिड यूनियन जो प्राप्त होते हैं, उन हाइब्रिड यूनियन में उपस्थित जो एलील्स हैं, जो एलील्स एफ वन जनरेशन पे फिनोटिपिकली अपने आप को एक्सप्रेस कर पाते हैं वह डोमिनेंट एलील होते थे। दूसरा, जो एलील अपने आप को फिनोटिपिकली एक्सप्रेस नहीं कर पाते थे वह रिसेसिव एलील कहलाते थे। जो हाइब्रिड यूनियन पे जो इंडिविजुअल फिनोटिपिकली अपने आप को एक्सप्रेस कर लिया वह डोमिनेंट करेक्टर वाले कहे जाते थे और इसे को ही मेंडल्स ने लॉ ऑफ डोमिनेंस कहा। इसे हम इस प्रकार से समझ सकते हैं। जब हम राउंड प्योर पेरेंट को रिंकल प्योर पेरेंट के साथ जब क्रॉस कराते हैं तो हमको एफ वन जनरेशन्स पे हमको हाइब्रिड राउंड बीज वाले संततियाँ की प्राप्ति होती है। जब हम इस संततियों को देखते हैं तो यहाँ पर दो प्रकार के एलील हैं, इसमें एक डोमिनेंट है, एक रिसेसिव है। इसमें जो है डोमिनेंट एलील है वो अपने आप को एक्सप्रेस कर पाते हैं, इसीलिए हम उसे डोमिनेंट एलील कहते हैं। दूसरा जो रिसेसिव एलील जो अपने आप को फिनोटिपिकली एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं उन्हें हम रिसेसिव एलील के नाम से जानते हैं। मेंडल ने इसे ही जो एफ वन जनरेशन्स पे जो फिनोटिपिकली अपने आप को एक्सप्रेस कर पाते हैं उन्हें डोमिनेंट करेक्टर कहा और इसे ही उन्होंने प्रभाविता का नियम कहा। मतलब एफ वन जनरेशन पे जो प्रभावी लक्षण वाले हैं वो अपने आप को एक्सप्रेस कर पाते हैं, इसे ही उन्होंने प्रभाविता का नियम कहा। दूसरा लॉ है law of segregation. Law of segregation पे हम देखते हैं कि जो एफ वन जनरेशन पे हाइब्रिड यूनियन वाले एलील जो अपने को प्राप्त होते हैं, इन सभी हाइब्रिड यूनियन में उपस्थित जो एलील हैं वह गेमेट फॉर्मेशन के समय पृथक पृथक संततियों में सेपरेट हो जाते हैं, इसे ही लॉ ऑफ सेग्रीगेशन कहते हैं। लेकिन उस हाइब्रिड यूनियन पे उपस्थित जो दोनों एलील हैं, एक डोमिनेंट और एक रिसेसिव एलील है, वो दोनों साथ साथ रहते हुए भी दोनों को इफेक्ट नहीं करते हैं। दोनों के करेक्टर किसी भी प्रकार से मिक्सिंग नहीं होते हैं, साथ साथ रहते हुए भी वो पृथक पृथक रहते हैं, इसे ही सेग्रीगेशन कहते हैं। इसे भी हम इस प्रकार से समझ सकते हैं। जब हम राउंड बीज वाले को रिंकल बीज के साथ जब क्रॉस कराते हैं तो एफ वन जनरेशन्स पे हमें राउंड सीड शेप वाले हाइब्रिड प्लांट हमें प्राप्त होते हैं। और जब इस हाइब्रिड प्लांट का हम देखते हैं कि सभी पृथक पृथक हो जाते हैं, एफ वन जनरेशन में जो हाइब्रिड यूनियन है उसमें पाया जाने वाला जो एलील है पृथक पृथक हो जाते हैं। जब हम इसको एफ टू जनरेशन्स पे देखते हैं तो हमको इस प्रकार के कॉम्बिनेशन देखने को मिलते हैं, जिसमें हम जो डोमिनेंट है वो पृथक हो जाता है, रिसेसिव है वह भी पृथक हो जाता है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि एफ टू जनरेशन्स पे यहाँ पर जो जीनिक कॉम्बिनेशन है one is to two is to one के फॉर्मेशन पे अपने को मिलता है। इसे हम इस प्रकार भी समझ सकते हैं। एफ वन जनरेशन्स पे प्राप्त जो हाइब्रिड राउंड सीड हमको जो प्राप्त होते हैं उनको पुनेट स्क्वायर के माध्यम से जब एफ टू जनरेशन्स पे देखते हैं तब हमको ध्यान में आता है कि जो डोमिनेंट एलील्स हैं और रिसेसिव एलील हैं, ये पुनः जो होमोजाइगस डोमिनेंट था और होमोजाइगस रिसेसिव हैं पुनः एफ टू जनरेशन्स पे अपने आप को प्रकट कर पाते हैं। और हेट्रोजाइगस जो हाइब्रिड प्लांट है उनकी उपस्थिति 50% होती है। और इस प्रकार हम देखते हैं कि उन सभी का जो रेशियो है वह होमोजाइगस डोमिनेंट 25 परसेंट प्राप्त होते हैं, जबकि हेट्रोजाइगस 50 परसेंट और होमोजाइगस रिसेसिव जो है वह 25 परसेंट प्राप्त होते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि एफ टू जनरेशन्स पे पुनः फिर से हमको प्योर लक्षण वाले प्लांट अपने को प्राप्त हो पाते हैं, प्योर संततियाँ अपने को प्राप्त हो पाती हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि लॉ ऑफ सेग्रीगेशन में गेमेट की शुद्धता बनी हुई होती है और इसीलिए इसको law of purity of gamete भी कहा जाता है। तीसरा लॉ है law of independent assortment. Independent अर्थात सीधी सी बात है, पृथक या अलग, एसॉर्ट यानी अलग जाना, मतलब अन्य के साथ ना होकर पृथक रूप से एसॉर्ट होना और अपना एक नया जेनेटिक सेट का फॉर्मेशन करना। इसमें हम देखते हैं कि हाइब्रिड यूनियन में उपस्थित जो एलिलिक पेयर हैं वो स्वतंत्र रूप से सेग्रीगेट होकर इंडिपेंडेंटली वो अन्य पेयर के साथ जा करके गेमेट का फॉर्मेशन करते हैं। इसे ही हम इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का नियम कहते हैं। इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट के नियम को हम इस प्रकार से समझ सकते हैं। इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट को समझने के लिए हमेशा डाई हाइब्रिड क्रॉस का उपयोग करते हैं और उसमें दो कंट्रास्टिंग पेयरों का यहाँ पर उपयोग किया जाता है। जैसे येलो और राउंड जो प्योर पेरेंट है उनका क्रॉस हम ग्रीन और रिंकल जो रिसेसिव प्लांट है, ए प्योर प्लांट है, उसके साथ हम क्रॉस करते हैं, तब हमको एफ वन जनरेशन्स पे येलो और राउंड सीड वाले हाइब्रिड यूनियन हमें प्राप्त होते हैं। और जब हम इसका एलिलिक फॉर्मेशन करते हैं तब हमको इस प्रकार के इसके एलिलिक फॉर्मेशन होते हैं, प्राप्त होते हैं। एक तो पहला है हमको येलो और राउंड प्राप्त होंगे, दूसरा हमको प्राप्त होगा कि येलो और ये रिंकल प्राप्त होंगे, तीसरा हमको प्राप्त होता है कि ग्रीन और राउंड प्राप्त होते हैं, चौथा जो प्राप्त होता है ग्रीन और रिंकल प्राप्त होते हैं। इस प्रकार हम देख रहे हैं कि जो एलील हैं वो अलग प्रकार के एलीलिक कॉम्बिनेशन का फॉर्मेशन करते हैं और जब इनको एफ टू जनरेशन्स पे हम लेकर के जाते हैं तब हमको एफ टू जनरेशन्स पे यह पृथक पृथक अलग अलग एलीलिक पेयर के साथ मिल करके जेनेटिक सेट बनाते हैं। जैसे हम यहाँ पर देखें कि येलो और राउंड सीड वाले जो मिल करके येलो और रिंकल के साथ जीन सेट का कॉम्बिनेशन बनाते हैं, और वही अपन देखें कि जो ग्रीन है वह इस प्रकार से रिंकल के साथ मिलकर के जेनेटिक कॉम्बिनेशन बनाता है। दूसरा यदि हम देखें कि येलो और रिंकल जो है, येलो और रिंकल और ग्रीन के साथ कॉम्बिनेशन का फॉर्मेशन करता है।
तो इस प्रकार से हम देखें कि यहाँ पर जो है ग्रीन और रिंकल्ड है वह और ग्रीन और रिंकल यह भी जीन सेट मिलकर के एक नया जेनेटिक कॉम्बिनेशन बनाता है। इस प्रकार से चारों एलीलिक पेयर पृथक पृथक वंशानुगत होकर के अलग अलग जीन सेट का फॉर्मेशन करते हैं। और इस प्रकार हम देखते हैं कि एलीलिक पेयर को बीच जो जीनोटाइपिक का जो रेशियो मिलता है वो nine is to three is to three is to one का हमें प्राप्त होता है। जो इंडिपेंडेंट असार्टमेंट का यह जो नियम है वो मटर के पौधे में मेंडल के द्वारा किया गया और जो प्राप्त किया गया यह जेनेटिक रेशियो तो बहुत सटीक था, किंतु यह जेनेटिक कॉम्बिनेशन उन पर लागू नहीं होता जहाँ पर जो जीन है वो लिंक्ड पाए जाते हैं, संलग्न होते हैं और संलग्न जीन एक साथ पेरेंट में वंशानुगत होते हैं। इस कारण से यह इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का नियम कुछ अपवाद है, जैसे संलग्नता जैसे नियमों के लिए जो संलग्नता है उस पर यह लागू नहीं होता है। Thank you.